अनिक्वेस्ट ने सामरिक साजेदारी के साथ महाराष्ट्रा में अपनी मौजूग्टी को बनाया सशक्त मुंबई, भारत के प्रमोख सुपर स्पेशलाइस्ट लेबोरेटरी नेटवर्क ओनिक्वेस्ट लेबोरेटरी इस लिमिटड ने महराष्ट्रा में अपना संचालन बढ़ाने के लिए शुरुती क्लिनिकल लेबोरेटरी के साथ साजेदारी की है ये सामरिक साजेदारी भारत की कमर्शियल राजधानी मुंबई में चिकित्सकों एवं अस्पतालों की अद्वांस टेस्टिंग संबंदी जरूरतों को पूरा करेगी तथा कैंसर की निदान एवं स्पेशलाइस्ट जाच की क्षेत्र में ओनिक्वेस्ट की मौजूदगी को और अधिक सशक बनाएगी ये साजेदारी एक प्रैसम मिलन के दोरान राज योगी ब्रहम कुमारी योगिनी दीदी श्री आदित्य बर्मन और डॉक्टर रमेश अग्रवाल वरिष्ट सलाहकार चिकित्सक की मौजूदगी में की गई शुती क्लिनिकल 2005 से पैथोलोजी और क्लिनिकल लेबोरेटरी के क्षेत्र में सर्वश्रेश्ट सामुदाइट सेवाएं उपलब्द करा रही है लेबोरेटरी में सभी आदुनिक और सर्टिफाइड उपकरन है यह अपने सटीक एवं तीवर परिनामों के साथ बढ़ी संख्या में मरीजों को उच्च गुनवत्ता की सेवाएं उपलब्द कराने के लिए प्रतिबद्ध है इस साजेदारी के साथ लेबोरेटरी की सेवाएं नियमित एवं स्पेशलाइस्ट जाच तक ही सीमित नहीं रहेंगी बलकि उप्भोग का सुपर स्पेशलाइस्ट एवं अडवांस जीनोम टेस्टिंग तक का लाब भी उठा सकेंगे हमारी डॉक्टर कृष्णा देसाई जी और आप का दारे होएं सारे मीडिया वाले बहुत खुशी की बात है हमारी डॉक्टर कृष्णा वेहन बहुत एक्स्पीरेंस्ट और हमारी प्येसे सेमजी हॉस्पिटल ब्रमकुमारिस चलाते हैं वहां भी आप ओनररी पैथलोजी और ब्लड बैंक में पूरी सेवाएं दे रहे हैं और बहुत अच्छा उन्होंने वहां अपनी सेवा दे के बहुत आगे पैथलोजी और ब्लड बैंक को बढ़ाया है और हमेशा आटी में एक दो केम्प हमारे होते ही रेते हैं तो मैं कहेंगी कि और हमारी बहन जो है वो आगे बढ़ते रहें सफलता सदा उसके साथ रहें और भी इतना पबली को लाब मिलता है जीवन में कभी भी जब इमर्जन्सी होती है तो ब्लाड़ी चाहिए तो बहुत जरूरी है और कोई भी डाग्नोसीस बीमारी का करना है तो पैथलोजी ही चाहिए तो बहुत जरूरी है ये सेवा देना और और बढ़ता रहे हमें बहुत खुशी है Thank you everybody for being here. Thank you so much for your presence. It's really, really appreciated. Sir, it's been an absolute honor to meet all of you in person. Where did Onquest come from? Onquest started as an idea in 1999, when we had 1999, the year 2000, the idea was how do we bring top-end genetic technology to India? तब से हम जनेटिक्स का बात कर रहे हैं. उस ताइम पे हमारा एक एक कंपनी होता था दाबर फार्मा उसके अंदर हम एक छोटे से दिविजन थे जब हम onquest को देखना शुरू किये. 15 लोग थे एक हमारा लाब करीवन इतना ही बड़ा था. 15 लोग. And हमारा वो central lab था. That was the big central lab was actually the laboratory was about the same size as this one. But absolutely. So we were very proud at that time that we had the opportunity to bring such amazing technologies to India, serve the people, help our doctors make good decisions and that's really what we are about. We are a partnership firm. काफी लोग होते हैं कि हम अपने आप सब कुछ कर सकते हैं, हम नहीं कर सकते हैं, कोई नहीं कर सकता. That is why we are a partnership firm. We partner with doctors to bring better outcomes for patients. We partner with fantastic individuals such as Dr. Desai right here to bring our services to more and more places. क्युकि अकेले सब कोई नहीं कर सकता कुछ भी. So we believe in that truly that we need partnership from people, we need help, we are there to give help and so this is a real two way street of knowledge sharing, of experience sharing. When we started the laboratory it was only doing specialised services and then we started doing hospital lab management, we do clinical trial support, we do routine services, specialised, semi-specialised, genomics. So our whole spread across the entire spectrum and that's what we want to bring. अगे दारी में इसे चालो हुआ है, क्या वागे दारी का मकसद था और किस तरह से चालो हुआ है? वागे दारी में तो ऐसा है कि हम यहां पर एक regular pathology 20 years से चला रहे हैं, जिसको routine pathology investigation पर्वाई रहे हैं, वाइल बेज साल से on-quest laboratory है, जो सारे genetic, molecular, super special, sophisticated investigations कर रहे हैं. कर रहे हैं, अभी हम दोनों ने बागे दारी की, so we can bring routine investigation as well as all specialized investigation to each and every corner of India at a very reasonable rate. That is what is our reason. तो किस तरह के टेस्ट होने वाले है, जो यहां पर अभी अवरेलेबल मॉंबाज में है कि नहीं है, ऐसे कुछ टेस्ट होने वाले है? जैसे कुछ cancer के बाले में ती हैं? जैसे कुछ cancer के बाले में ती हैं? Almost all the investigations under the molecular genetic umbrella, we will be offering to the patient. मैं इस लबरी में, आम पब्लिक ले कितना यहां पे किस तरह का सुधा अपलेद रहे हैं यहां पे? We are going to float different packages, we are definitely going to do some charity work also in different institutions and the NGOs and for all regular pathology we are going to offer some packages where patient will get best possible service at very reasonable rate. किस तरह के social workshops के होने वाले अपके committee? See, there are so many NGOs, they keep on approaching us, Shruti as an individual and OnQuest as an individual. So, we'll take all the NGOs requirement in consideration and we'll try to help them. स्वेर अपके ले का सी तरह के है। Yes, that's what I'm saying, everything under the umbrella of pathology, जिसमें आ गया, जिनेतिक्स आ गया, हिस्नोपतलोजी आ गया, say like you won't be able to understand this molecular word but everyone is aware about COVID PCR, so that is one of the molecular investigation और आप सब को मालू में कि वो कोई PCR चार लबोरेटरी में होता था चार दिन बादे पॉर्ट आता था अप्लाइप पकरनी पर पॉर्ट नहीं आया है so those are super sophisticated investigations and it's not PCR is not only for COVID now you all know PCR because of COVID but PCR is done for so many investigations so many diseases including TB type of malaria chicken gunya leptospiruses the name which are well known to you those investigations are finally diagnosed by using PCR method support this are known as molecular investigations then you everyone knows about you know infertility well sometimes so those are chromosomal genetical analysis then there are we are into cancer investigation anything related to cancer prevention diagnosis and the follow-up of the treatment treatment cannot be done by pathology investigation but we can follow up of the disease by doing serial investigations of that particular disease so all these investigations are being offered from this laboratory and at a reasonable price to all common memory and at best possible quality reports we are starting with the routine tests which are required for everybody's well-being and their and their frequent use over time we will bring more and more technologies to this laboratory as the as the need gets bigger from the doctor side right aap toh jante hai ki doctor the size has been in this field for a long time toh ke saai aam consult kareenge aur over time we will make sure that we bring more and more technologies into Mumbai through Dr. Desai and of course our other partners as well thank you very much for being here hum humara we are not just a laboratory that does joh laboratory ke under hota hai we partner with many people around the world toh there are there are technologies which are only available in certain other countries koji koji kuch germany mein hai koji kuch amerika mein hai koji kuch ilke mein hai toh un laboratories ke saath hum taia up karte hai aur humari partnership ban jati hai where we represent some of these laboratories here in India kiki zaroorat toh sab koji ko hota hai testing ke liye ya either ya udar and that availability is a big thing kiki pehle ike ye tests available nahin mohke te hai ab available hai hain humare thru humare partners ke thru humare family ke thru and we would like to bring more and more such technologies from overseas bring them to India from one laboratory to the other the idea is to make everything as Dr. Desai said available in all corners of India तो जो नहीं है, और आजरा की पेस्टा पर इसलिग है कि एक ही उत्व तरीस और इसने प्रेवागे. वे और लागल लागला है, वे डाहना को बगेस्थ एक क्यों एक है क्ष्टावार क्रॉश्वार को नहीं मराजाएं. in New Delhi and Ghorg topped. The reason, you know, Mumbai is a very, it requires a very different kind because there are so many people, the population is high, there are many, there is a huge amount of, just by virtue of the population, there is a lot of disease that happens and cancer and other kinds of things which is very, very, you know, देज़ कि अमबाइ थो добर स्थार वी क्या और प्राटरियों कि अमभाइ कि अथना कि अऊने पार्टर्टी परोड़ियों इसका प्यावाशनों प्रॉच्छिल का तोिछ्छिक कि ए निए निए ऴूंपार्टा पर्टरियों में वाज़ियों। वत्सक्राश प्रेशम गाजय है, प्रेशल दुटन नगया। थीज़ इनुटने लिगाSi भी खर खर नहीं जो होगा है। भोर्या है, वे टुुटने को हैं लाय को अगया, वे गुटने को अवाब हैं है। वे लेजिए के सही हम अर्वाइट की आजह हो गए आखो रावेड़ी स्वेथा में हैं तुम्यजिए अर्फिव लुट्वाइ और हो गोजिए नहीं है I've been here all over the years, I've seen OPDs happening at midnight and all of this because there are so many people that need these things and not just for Mumbai, लोगा कुछ से आते हुपाइ, so this is really not only for the people of Mumbai but for all the people that Mumbai also serves. The doctors, like I said, from here have been amazing. We just, but it's one India. We need to make sure that ideas flow in healthcare, that you have ideas coming from different cities to other cities because nobody wants to work in a bubble, right? So it's very important to have this free-flowing of ideas and practices so that we can get the best practices across the entire country. And how would OnQuest help that cause in spreading it across? Oh, I think OnQuest has always been leading that cause along with our partners. Like I said, bringing technologies to India has been our passion. We were the first in bringing so many technologies. As a matter of fact, we were one of the first to bring PCRs to India. We have been the first in many different types of tests and technologies to bring them to India. And like I said, I think that it is our responsibility to bring, to make available to what is the best in class around the world to everybody that is in India. And actually it's amazing. We do it better, I feel, in India than many other countries abroad. Our efficiency costs, our high technologies, quality. Quality is world class in India. Technology is world class in India. And I feel that, you know, now it needs to go the other way. Technologies need to be developed here in India for the rest of the world. Absolutely. अजया प्राइवर्मेंट्स आभे पताएं कि प्राइबेट लेबरोटरी और गॉर्वर्मेंट लेबरोटरी में चार्जिक क्यों गवर्मेंट्स वालिवु कम रहता यहां जदा अज़ाएं? government institutions में costs पूरे से डिफ्रे हो जाते हैं कि मतलब कैसे आदेखिए ये laboratory, ये laboratory के लिए ही है लेकिन government setups में काफी time दूसरे costs हो जाते हैं जो दूसरे departments ले लेते हैं right, so costing का, costing काफी similar होता है इस दो जगे government feels that they want to bring something at a price which is right for the community and for that range of affordability, they have to do what they have to do we don't believe in overcharging for anything but there is a responsibility we have to make sure that this continues charity, charity works as long as charity is being given business works and brings this technology to the table not just for now for later, for many years right, we want to be here a hundred years from now doing the same work obviously in a very different environment अच्छा सारे बताईए कि मतलब कोई ऐसी टेक्नालोगी नहीं है जो कहीं कहीं दब-दस दिन के बाट कोई रिपोर्ट आती है इंदूजा में मैं लेने के लिए गया था कोई रिपोर्ट थी मेरे घर की तो यह ख़ते आज दस दिन लगे त्योंगी पूले कोई बताईफ यह एक वाट नहीं कोई टेक्नालोगी में पाट सारी स्थेप्स लुए इस बहुत नहीं हुत नहीं है कोई शोक से डिले नी करता और नहीं कोई टामी लगाता कोई आप यह ख़ते दिन भी तो बताईफ देशना था झाल झाल